नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं Uttarpradesh की फटाफट खबरों पर। बदायूं में एक व्यापारी परिवार को बंधक बनाकर लूटपाट कर भाग रहे दो बदमाशों को पुलिस ने मुठभेड़ के दौरान गिरफ्तार कर लिया है। इसी दौरान पुलिस पर बदमाशों ने फायरिंग कर दी। पुलिस ने बदमाशों को गिरफ्तार कर लिया। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है। बिजनौर में घने कोहरे के चलते दो रोडवेज बसों की आमने सामने की टक्कर हो गई। हादसे में कई यात्री गंभीर रूप से घायल हो गए। इस घटना की सूचना राहगीरों ने पुलिस को दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने सभी घायलों को अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है। वहीं दोनों बसों के ड्राइवर की हालत नाजुक देखते हुए उन्हें जिला अस्पताल मेरठ रेफर किया। लखनऊ से सीतापुर आ रही रोडवेज बस में गर्भवती महिला ने बच्चे को जन्म दिया। अच्छी बात यह रही कि मां और बच्चा दोनों सुरक्षित हैं। दोनों को प्राइवेट अस्पताल में भर्ती कराया गया है। महिला अस्पताल आ रही थी, तभी बस के अंदर ही रास्ते में लक्ष्मी के पेट में जोर से दर्द उठा और वो चीखने लगी। तभी बस ड्राइवर ने बस को सड़क किनारे किया, परिचालक की मदद से महिला की डिलीवरी कराई। हापुड़ में दबंग राशन डीलर ने शिकायत करने पर शिकायतकर्ता को जमकर पीटा। शिकायतकर्ता की पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। दरअसल दबंग राशन डीलर मिलावट करता था। शिकायत करने पर शिकायतकर्ता को पीटा गया है। फिलहाल पुलिस की तरफ से अभी कोई कार्रवाई नहीं की गई। और वहीं बलिया में छिड़कानी की शिकायत करने गए दलित युवकों को थाने के अंदर इंस्पेक्टर ने जमकर लात घूंसों से पीटा। युवक को गंभीर चोट आई है, जिसके बाद परिजनों ने उन्हें अस्पताल में भर्ती करा दिया है। फिलहाल इंस्पेक्टर दलित युवकों पर बयान बदलने का दबाव बना रहा है। मामले का संज्ञान एसपी ने लिया है, लेकिन उसके बाद भी कोई कार्रवाई नहीं की गई। इटावा में भाजपा विधायिका सरिता भदौरिया को परिवार समेत जान से मारने की धमकी मिली। दरअसल उन्हें पाकिस्तान के नंबर से मोबाइल पर मैसेज के द्वारा धमकी दी गई है, जिसके बाद विधायिका ने एसएसपी से शिकायत की। फिलहाल मामले की जांच पुलिस कर रही है। अमरोहा जनपद के भारतीय जनता पार्टी के पूर्व जिलाध्यक्ष ब्रजेश चौधरी की अश्लील वीडियो वायरल होने के बाद उनके पार्टी से उनको पद से हटा दिया गया है, जिसके बाद इस पूरे मामले में कांग्रेस पार्टी के प्रदेश सचिव सचिन चौधरी ने इस मामले को मुद्दा बनाते हुए प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जहां योगी सरकार को निशाने पर लेते हुए उन्होंने कहा कि अश्लील वीडियो वायरल होने के बाद सिर्फ पद से हटा देना काम नहीं चल पाएगा। ऐसे व्यक्ति के ऊपर मुकदमा दर्ज किया जाना चाहिए, उसको जेल भेजना चाहिए। अमरोहा में मृतक विवाहिता के पिता ने अमरोहा जिला अधिकारी से प्रार्थना पत्र देकर मांग की थी कि उनका कहना है कि मेरी बेटी की दहेज के लिए लड़के पक्ष ने हत्या कर दी है। वह संभल में हुए पोस्टमार्टम से संतुष्ट नहीं है, जिसके बाद डीएम के आदेश पर आज कार्रवाई की गई। कासगंज में ससुराली जनों ने शख्स पर पेट्रोल छिड़ककर जिंदा जला दिया, जिसके बाद इलाके में हड़कंप मच गया है। गंभीर हालत में युवक को अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है, जहां इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई है। परिजनों ने पत्नी सहित ससुराली जनों पर आरोप लगाते हुए पुलिस से शिकायत की। और वहीं अलीगढ़ में पुलिस ने कृष्णा विहार में हुए विकास हत्याकांड का खुलासा कर तीन लुटेरों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने बदमाशों के पास से लूट का मोबाइल, सोलह हजार रुपये बरामद किए हैं। दरअसल पड़ोसी ने दो साथियों के साथ मिल लूट का उद्देश्य से इस घटना को अंजाम दे दिया था, जिसके बाद पुलिस ने हत्यारोपियों को गिरफ्तार कर लिया। फिलहाल यूपी फटाफट में सिर्फ इतना ही। बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।